टखने की चोट का इलाज घर पर भी किया जा सकता है, अगर वो ज़्यादा गंभीर ना हो तो। टखने की चोट, पैर में मोच आना ज़्यादातर खेल कूद के दौरान लगती है ये चोट, जिसे स्पोर्ट इंजरी कहा जाता है। हालांकि इसका मतलब यह नहीं है कि यह चोट केवल खिलाड़ियों या पहलवानों को ही लगती है। टखने में चोट कभी भी किसी भी व्यक्ति को, किसी भी इंसान को लग सकती है। और इसका कारण जैसे कि सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त गिर जाना, पैर स्लिप हो जाना, या फिर लुढ़कना गिरना, या रास्ते में चलते वक्त किसी चीज़ से टकरा जाना, जैसे कि बाइक या कार स्लिप हो जाना, उस सब कंडीशन में ऐसी हमें चोट आती है जिससे पैर मुड़ जाता है और जिससे हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। टखने में चोट, सूजन, मोच या फ्रैक्चर सभी के लक्षण लगभग एक समान होते हैं। यहाँ तक कि कई बार फ्रैक्चर को लोग मोच समझ बैठते हैं। इसलिए यह आवश्यक होता है कि टखने में दर्द महसूस होते ही अगर आपका पैर मुड़ जाए तो किसी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। कभी कभार ऐसा भी होता है कि पैर फ्रैक्चर हो जाता है, लोग उसको मोच समझ बैठते हैं। और अगर ऐसी कोई समस्या अगर आपको हो तो उसके क्या लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे कि उस जगह पर अचानक से बहुत ज़्यादा दर्द होना, सूजन हो जाना और नीला या रेडनेस हो जाना उस जगह, और सही से ना चल पाना, चलने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। टखने की चोट या पैर में मोच बेहद दर्दनाक और कमज़ोर कर देने वाली होती है। यह चोट कभी भी किसी भी उम्र के व्यक्ति को लग सकती है। पंद्रह से चौबीस वर्षीय पुरुषों को टखने की चोट लगने के जोखिम सबसे अधिक होते हैं। महिलाओं में टखने की चोट के मामले पुरुषों के मुकाबले बहुत ही कम देखे गए हैं। तो अब हम बात करते हैं इसके उपचार के। अगर आपको पैर में दर्द वगैरह, पैर वगैरह मुड़ जाता है तो आप इसमें क्या उपचार ले सकते हैं। अगर मोच लगने के तुरंत बाद आप उस जगह पर बर्फ़ से सिकाई कर दें तो सूजन नहीं आती है। इसके अलावा बर्फ़ की सिकाई करने से पेन में भी काफ़ी आराम आराम मिलता है। ऐसे में मोच लगने पर एक से दो घंटे में बर्फ़ से सिकाई करनी चाहिए। और आप एक ज़ीरो डॉल एस पी टैबलेट ले लें, उसका पत्ता ले लें आप। ये दवाई आपको दिन में दो बार लेनी है, सुबह शाम खाना खाने के बाद पानी से। ये दवाई लेने से हमारे दर्द और सूजन में बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। और आप एक पेन रिलीफ स्प्रे ले लें, कोई सा भी। ये स्प्रे आपको उस जगह लगाना है, चोट वाली जगह पर, और वहाँ पर बैंडेज कर लेना है। जो पट्टी आती है ना बैंडेज, वो आपको अच्छे से बांध लेनी है उस जगह पर। और अगर दर्द में बिल्कुल भी आराम नहीं मिल रहा है तो आप डाइक्लोफेनिक इंजेक्शन भी लगा सकते हैं इंट्रामस्कुलर। बस यही एक छोटा सा ट्रीटमेंट था, इससे आपको बहुत ज़्यादा आराम मिल जाएगा। आपको एक दिन में ही आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर आपको आराम नहीं मिलता है तो आप तुरंत ही जा कर के डॉक्टर को दिखाएं। हो सकता है वो गंभीर चोट हो, फ्रैक्चर वगैरह हो, उसका जा कर के एक्सरा कराएं। तो बस यही छोटी सी वीडियो थी। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना।